नमस्ते प्यारे बच्चों, मैं Navneet आपका हिंदी की कक्षा में स्वागत करती हूँ। प्यारे बच्चों, आओ हम हिंदी सीखें। आज हम स्वर ई के बारे में पढ़ेंगे। हमने पिछले दो दिनों में हमारे दो स्वर अ और आ, जिसको आप छोटा अ और बड़ा आ बोलते हैं, वो हम पढ़ चुके हैं। और आज हम हम पढ़ेंगे स्वर ई, जिसको आप छोटी ई बोलते हैं। छोटी ई से इमली, छोटी ई से इमली, छोटी ई से इमरती, छोटी ई से इमरती, छोटी ई से इलायची, छोटी ई से इलायची, छोटी ई से स्त्री, छोटी ई से स्त्री, छोटी ई से इत्र, छोटी ई से इत्र, छोटी ई से इडली, छोटी ई से इडली, छोटी ई से इमारत, छोटी ई से इमारत। अब आप दोबारा से पढ़ें कि छोटी ई से क्या क्या होता है। छोटी ई से इमारत, छोटी ई से इडली, छोटी ई से इत्र, छोटी ई से स्त्री, छोटी ई से इलायची, छोटी ई से इमरती, छोटी ई से इमली। धन्यवाद।